सब्सक्राइब कीजिए ध्येय आईएएस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा ध्येय आईएएस टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूँ Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे DAILY CURRENT AFFAIRS के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे पेट्रोल और डीजल की कीमत के विषय में, महँगाई के विषय में और आरबीआई के द्वारा सरकार से की गई एक सिफारिश के विषय में, जिसमें आरबीआई ने सरकार से यह कहा है कि जो टैक्स लगाया जाता है पेट्रोल और डीजल पर उसको कम किया जाए, क्योंकि अर्थव्यवस्था के लिए महँगाई काफ़ी बढ़ती जा रही है। तो समझते हैं आखिर ये पूरा मुद्दा है क्या, पेट्रोल और डीजल की कीमतें इतनी ज़्यादा क्यों हैं, उससे कैसे महँगाई उत्पन्न हो रही है और आरबीआई ने क्यों सरकार से यह कहा। आइए थोड़ा सा इसको हम समझते हैं, लेकिन सबसे पहले हम एक फ्लो चार्ट का सहारा लेंगे। जैसा कि आप अपने स्क्रीन को ध्यान से अगर देख रहे होंगे तो आपको केंद्र में दिखाया गया है अर्थव्यवस्था। अर्थव्यवस्था से तात्पर्य क्या होता है? किसी देश, किसी राज्य में होने वाले उत्पादन से हर राज्य, हर देश का अपनी एक अर्थव्यवस्था होती है। यह अर्थव्यवस्था इस पर निर्भर करती है कि आखिर वहां पर उत्पादन कितना ज्यादा हो रहा है। स्वाभाविक है, उत्पादन का जो संबंध है वह मांग से है। जैसा कि आपको दिखाया गया है कि मांग और उत्पादन में क्या है, समानुपाती संबंध है, अर्थात डायरेक्ट रिलेशन है। इसको दूसरे शब्दों में कहें तो जब मांग बढ़ती है तो उत्पादन भी क्या होता है, बढ़ता है। जैसा कि अगर आप भी मेरे तरह इस मार्कर का यूज करने लगे, आप लोग भी इसकी मांग करें कि आप भी अब मार्कर से लिखेंगे, तो मांग क्या हो गई, बढ़ गई। तो मार्कर बनाने वाली जो कंपनी है, चाहे एक हो या दस हो, वो उत्पादन बढ़ाएँगे। उत्पादन बढ़ने का मतलब है अर्थव्यवस्था में अधिक एसेट्स का निर्माण होना। तो इसको हम कहेंगे अर्थव्यवस्था में उत्पादन क्या हो रहा है, ज्यादा हो रहा है। ठीक यही बात आप हर चीज पर अप्लाई कीजिए, जैसा कि हमने मार्कर के विषय में समझा। तो इस तरह से हमने देखा कि जब किसी भी चीज की मांग बढ़ती है तो उत्पादन बढ़ता है। अब जो उत्पादन बढ़ता है उस उत्पादन में लगता क्या है, उसमें लगता है श्रम, अर्थात कुछ लोग मजदूरी करते हैं, कुछ लोग अपना जो है कि श्रम बेचकर किसी प्रोडक्ट को तैयार करते हैं। इस श्रम में सभी श्रमिक आ जाते हैं, चाहे वह किसी भी कैटेगरी के हों। जैसे हम भी आपके लिए क्या है, एक सेवा प्रदाता है, हम भी इसी में आ जाएंगे। दूसरा, श्रम के अलावा अर्थात उत्पादन करने वाले लोगों के अलावा पूंजी की आवश्यकता होती है। पूंजी का मतलब है पैसे की उपलब्धता, लोगों के पास कितना है।
अब पूंजी के अलावा तकनीक की आवश्यकता होती है, जैसे कि इस मार्कर को या किसी भी चीज को बनाने के लिए चाहिए, कच्चे माल की आवश्यकता होती है और एक उत्पादक वातावरण। उत्पादक वातावरण का मतलब यह है कि आपको यह भरोसा हो कि जो प्रोडक्ट आप बना रहे हैं या कोई भी बना रहा है वह बिक जाएगा। ऐसी कंडीशन होगी, अर्थात जो उत्पादन के कारक हैं जिसमें श्रम, पूंजी, तकनीकी, कच्चा माल, उत्पादक वातावरण आदि चीजों को हम शामिल करते हैं, जब यह ठीक रहेंगे उत्पादन क्या होगा, ज्यादा होगा। लेकिन उत्पादन के लिए आपको जरूरी है कि क्या हो, आपके पास पैसा ज्यादा हो। पैसे का मतलब यह है कि जो आपके पास पैसा है वो उसमें क्या है, बचत ज्यादा हो। जैसे सौ रुपए की आपकी इनकम होती है, सौ रुपए अगर खर्च हो जाते हैं तो आपके पास तो कभी बचत हो नहीं पाएगी। जब बचत नहीं होगी तो क्या आप कोई नया रोजगार स्टार्ट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। इसलिए जब बचत ज्यादा होता है तो पूंजी क्या होती है, ज्यादा होती है। इसको इस रूप में भी देखें कि अगर मान लेते हैं आपका खर्च ज्यादा है और खर्च जब ज्यादा होगा तो बचत क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो जब बचत आपकी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, तो आप निवेश भी क्या करेंगे, कम करेंगे। इसीलिए यह माना जाता है कि अगर अर्थव्यवस्था में महंगाई बढ़ती है तो इसका मतलब क्या है, खर्च बढ़ेगा। महंगाई का मतलब क्या है कि किसी प्रोडक्ट को अगर हम पहले दस रुपए में खरीद रहे थे, अब बारह रुपए में खरीद रहे हैं, अगले दिन मालूम चला पंद्रह रुपए में खरीद रहे हैं, तो ये क्या हो रहा है कि हम, हमारी जो इनकम है उसमें से जो हम बचत कर पा रहे थे अब बचत नहीं कर पाएंगे और उससे क्या होगा, हम उसी में से खर्च करेंगे। जब खर्च करेंगे बचत कम होगा तो क्या होगा, हम निवेश नहीं करेंगे। तो इसीलिए कहा जाता है कि उत्पादन के लिए जरूरी है कि मांग हो, और मांग के लिए जरूरी क्या है, मांग कब होगी, जब सभी लोगों के पास क्या हो, रोजगार हो या आय का कोई भी स्रोत हो, चाहे वह किसी, अ, इंडस्ट्री में लगे हों, कृषि कार्य में लगे हों। तो जब आय ज्यादा प्राप्त होती है तो लोग क्या करते हैं, मांग भी ज्यादा करते हैं। आय कब प्राप्त ज्यादा होगी, जब अधिक लोगों को रोजगार होगी, और रोजगार अधिक लोगों को तब उपलब्ध हो पाएगा जब अर्थव्यवस्था में सभी चीजें ठीक चल रही होंगी, हर सेक्टर क्या कर रहा होगा, अच्छी तरह से आगे बढ़ रहा होगा, तो आय के या फिर रोजगार के जो विकल्प हैं वो क्या होंगे, ज्यादा होंगे। तो इस तरह से हमने समझा कि आय और मांग में भी क्या है, संबंध है, मांग और उत्पादन में भी क्या है, संबंध है, और उत्पादन का निर्यात से भी संबंध है। जब आप क्या करते हैं, उत्पादन ज्यादा करते हैं, निर्यात ज्यादा होता है, निर्यात जब ज्यादा होता है तो बाहर से पूंजी आपके पास ज्यादा आती है। जब आपके पास पूंजी ज्यादा आएगी फिर आप निवेश करेंगे, फिर जब निवेश करेंगे फिर क्या होगा, रोजगार बढ़ेगा। और इसी तरह से इस फ्लो चार्ट को भी समझिए कि अगर क्या है, मांग और आपूर्ति ठीक है, अर्थात जिस रूप में मांग बढ़ रही है उसी रूप में आपूर्ति बढ़े तो अर्थव्यवस्था क्या होती है, सही डायरेक्शन में बढ़ती है। लेकिन अगर क्या हो जाए, महंगाई बहुत ज्यादा हो जाए तो आपकी बचत पर इफेक्ट पड़ेगा, या फिर दूसरे शब्दों में कहें तो क्या होगा कि जो उत्पादन करता है उनको लाभ कम होगा। जैसे कि मान लेते हैं इस मार्कर को बनाने के लिए हमने कुछ श्रम लगाया, कुछ पूंजी लगाया, कुछ तकनीकी लगाया, कुछ कच्चा माल लगाया था। अब जब हम इस पर ज़्यादा खर्च करेंगे तो हमारा लाभ क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसी को दिखाया गया है कि खर्च और जो है कि प्रॉफिट में क्या होता है, इन्वर्स रिलेशन होता है, अर्थात जैसे जैसे खर्चा बढ़ता जाएगा लाभ क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। दूसरा विकल्प क्या है, मैं इसकी कीमत बढ़ा दूं, लेकिन कीमत जब बढ़ाऊंगा तो क्या होगा, इस ये जो मार्कर की जो डिमांड है वह कम हो जाएगी। तो इस तरह से हमने समझा कि अर्थव्यवस्था क्या है, एक चक्रीय रूप में चलती है, सभी चीजें क्या हुई हैं, जुड़ी हैं। जब सभी चीजें जब जुड़ी हैं तो हर चीज में क्या होना चाहिए, संतुलन रहना चाहिए। और संतुलन कैसे रहेगा कि जब हर फैक्टर, हर कारक क्या करे, सही डायरेक्शन में आगे बढ़े। अगर अर्थव्यवस्था में क्या होगी, निश्चितता होगी, तो अर्थव्यवस्था तेजी से अच्छी तरह से आगे बढ़ेगी। और ये जो निश्चितता है ये किस पर निर्भर करती है, आंतरिक और बाहरी कारकों पर। आंतरिक कारक क्या है कि मान लेते हैं सरकार कोई ऐसी नीति लेके आए, जैसे कि आपको लग सकता है कि सरकार अभी लॉकडाउन लगा देगी, तो ये क्या हो गया, एक पॉलिसी का भाग हो गया, आप नया बिजनेस को स्टार्ट नहीं करेंगे। ठीक इसी तरह से आंतरिक कारकों में देखें कि अगर मालूम चला आपको महंगाई बढ़ती जा रही बढ़ती जा रही है, तो आप सोचेंगे कि हम इस तरह से तेजी से महंगाई बढ़ रही है तो हम पहले अपने खर्चे के लिए पैसे रखेंगे, ना कि निवेश के लिए रखेंगे। ठीक इसी तरह से जो ऊर्जा और प्रोत्साहन मिलता है अर्थव्यवस्था को, वो कैसे मिलता है कि सभी चीजें अपने रूप में सुनिश्चित रूप से आगे बढ़ रही हैं, तब अर्थव्यवस्था क्या होती है, आगे बढ़ती है। अब जितनी चीजें मैंने बताई हैं सभी चीजों को आपको इससे जोड़कर देखना होगा। हम समझते हैं कि आखिर ये पूरा मुद्दा है क्या। काफी समझने वाला टॉपिक है। इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इस पूरे टॉपिक को आप जितना सोचेंगे आपके जो कॉन्सेप्ट हैं उतना ही क्लियर होंगे। तो मांग और आपूर्ति में जो असंतुलन उत्पन्न होने पर क्या होता है, वस्तुओं और सेवाओं की कीमतों में वृद्धि हो जाती है और इसी को हम कहते हैं मुद्रास्फीति। अब ध्यान दीजिए, इसमें लिखा है कि मांग और आपूर्ति में, इसका मतलब क्या है कि मान लेते हैं इसी मार्कर की क्या हुआ, डिमांड बढ़ गया लेकिन सप्लाई अगर नहीं है, अर्थात सप्लाई मान लेते हैं पहले 10 यूनिट की थी, अब डिमांड हो रही है 20 यूनिट की, लेकिन मार्केट में 10 ही यूनिट है, तो क्या हो जाएगी, इसकी जो है कि कीमत बढ़ेगी। आप दुकानदार के पास जाएंगे, उसको पता है कि 20 लोग खरीदने वाले हैं, तो कहेगा कि नहीं, पहले हम जो एक यूनिट 10 रुपए या 20 रुपए में देते थे, अब हम उतने में नहीं देंगे, वह अपने हिसाब से कीमत तय करेगा। तो यही कंडीशन क्या कहलाती है, मुद्रास्फीति। इसमें क्या हुआ कि जो मांग, डिमांड और सप्लाई, अर्थात जितनी डिमांड थी उतनी ही सप्लाई नहीं हो रही है, इसमें कुछ अंतर आया है, तो इसी को बोलते हैं महंगाई। महंगाई का मतलब क्या है कि आपको पहले की तुलना में इस मार्कर को खरीदने के लिए या किसी भी चीज को खरीदने के लिए अब ज्यादा भुगतान करना पड़ेगा, तो इसी को मुद्रास्फीति या इन्फ्लेशन के नाम से जाना जाता है।
अभी जो मुद्रास्फीति है सामान्यतः दो कारणों से आती है। पहला है एक मांग जनित कारक और दूसरा है लागत जनित कारक। अब ये समझते हैं कि आखिर है क्या। तो सबसे पहला जो है वह है मांग जनित मुद्रास्फीति या डिमांड पुल इन्फ्लेशन इसको बोला जाता है इंग्लिश में। इसका मतलब क्या है कि जब किसी वस्तु या सेवा का उत्पादन तो स्थिर रहे लेकिन क्या हो जाए, उसका जो, उसकी जो डिमांड है वह क्या हो जाए, वृद्धि हो जाए। जैसे कि इसको आपने अभी कुछ समय पहले देखा होगा कि जब सैनिटाइजर था तो सैनिटाइजर पहले भी यूज होता था, लेकिन क्या हुआ, तुरंत उसकी जो डिमांड है वह बढ़ गई और जो उत्पादन था या तो वह स्थिर था या फिर और भी क्या हो गया, कम हो गया। मान लेते हैं कम नहीं हुआ, उत्पादन बढ़ाया गया, लेकिन हम एक कंडीशन क्रिएट कर रहे हैं कि अगर उत्पादन स्थिर है या किसी चीज का उत्पादन जो है कि क्या हो जाए, कम हो जाए, तो डिमांड तो क्या है वो बनी हुई है, तो इससे क्या होगा, यह जो कारक होता है इसको बोला जाता है मांग जनित कारक। अर्थात इसमें क्या है, डिमांड जो है कि बढ़ गई है और उत्पादन या तो उतना ही है या फिर क्या है, कम हुआ। तो इसमें मेन फैक्टर क्या था, डिमांड का बढ़ना। तो इस तरह से जब डिमांड बढ़ गया है तो इसी को बोला जाता है डिमांड पुल इन्फ्लेशन या मांग जनित मुद्रास्फीति। मुद्रास्फीति किसके द्वारा क्रिएट हुई है, मांग के द्वारा स्थित। स्वाभाविक है अगर जितनी मांग है उतना ही उत्पादन बढ़ा दिया जाए या फिर मांग में अगर कमी आएगी तो यह जो महंगाई है क्या हो जाएगी, अपने आप कम हो जाएगी। दूसरा है आपका कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन या लागत जनित मुद्रास्फीति। इसका मतलब है कि जो भी आप उत्पादन कर रहे हैं उसमें जो चीजें खर्च हो रही हैं अगर उनकी लागत बढ़ जाए, जैसा कि ये मार्कर है, इस मार्कर को बनाने के लिए हमने कोई फैक्ट्री ली होगी जो किसी भूमि पर बढ़ी, बनी होगी। अब वह भूमि का मालिक जिससे हमने रेंट पर लिया है वह कहे हमें ज़्यादा जो है कि क्या चाहिए, रेंट चाहिए, या पूंजी, अर्थात जो उस उत्पादन के लागत में जो पूंजी, अब हम मान लेते हैं हमारे पास पूंजी नहीं है, हम बैंक के पास गए, बैंक से कहा हमने आप हमको लोन दे दीजिए, वो पहले कह रहा था कि हम 10% पे देंगे, अब कह रहा हम 20% पे देंगे, तो इस पे जो पूंजी हमें लगानी है वह क्या हो जाए, अगर क्या हो जाए, महंगी हो जाए, श्रम महंगा हो जाए, जो लोग रोजगार कर रहे थे अब जो कहे कि हमें दो सौ रुपये पर डे, तीन सौ रुपये या जो भी है उस पर काम नहीं करेंगे, अधिक करेंगे। ठीक इसी तरह से कच्चा माल की अगर जो उसमें खर्च हो रहा है, जैसे प्लास्टिक है, इंक है, कुछ भी है, इसी तरह से ऊर्जा जो उसको बनाने में यूज हो रही है, अगर इन चीजों की क्या होती है, लागत बढ़ जाती है, स्वाभाविक है इस मार्कर की भी लागत क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, और इसको बोला जाता है लागत जनित मुद्रास्फीति। और ये जो लागत जनित मुद्रास्फीति है ये क्या है, मुद्रास्फीति का एक प्रकार है। तो इस तरह से हमने देखा कि यह जो है कई कारकों पर निर्भर करती। तो अब हमने समझा कि आखिर मुद्रास्फीति क्रिएट कैसे होती है। अब इसी चीज को, ये जो लाइन है इसी चीज को आप क्या करिए, पेट्रोल और डीजल की चीजों पर अप्लाई करिए। आपको पता है पेट्रोल हो या डीजल, यह क्या होते हैं, बाई प्रोडक्ट के रूप में, ऊर्जा के रूप में कई जो है कि लगभग सभी सेक्टर में, चाहे कृषि का सेक्टर हो या फिर उत्पादन का हो या अर्थात सेकेंडरी सेक्टर हो या टर्सरी का, अर्थात सेवाओं की आपूर्ति के लिए अगर आपको आप तक कोई सेवा कुछ भी पहुंचा रहा है तो उसमें भी कई जगह आपने देखा होगा पेट्रोल और डीजल, चाहे वह गाड़ी के चलाने के माध्यम से या किसी रूप में, या फिर जो है कि जनरेटर चलाने में, किसी रूप में पेट्रोल और डीजल यूज होता है। अब पेट्रोल और डीजल जब क्या होगा, महंगा होगा, तो यह जो उसकी द्वारा जो उत्पाद थे उनकी कीमत क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। मान लेते हैं मैं एक जो है कि कोई एक बिस्किट बनाता हूं, बिस्किट बनाने के लिए मुझे क्या है उसे जनरेटर से चलाना पड़ता है, या फिर जो है कि बिस्किट को मार्केट तक पहुंचाने के लिए मुझे गाड़ी की आवश्यकता होती है जिसमें पेट्रोल और डीजल मैं भरवाता हूं, स्वाभाविक है वो पानी से नहीं चलेगी। तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा कि जैसे ही ये चीजें पेट्रोल और डीजल की चीजें बढ़ी, मेरे प्रोडक्ट की लागत क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, और लागत बढ़ जाएगी तो क्या करूंगा मैं, महंगा उसको बेचूंगा, और धीरे धीरे क्या होगी, महंगाई बढ़ने लगी। अब इसी चीज को पूरे अर्थव्यवस्था के देश के ऊपर लगा लागू कर दीजिए, आपको पता चलेगा कि हर चीज में पेट्रोल और डीजल क्या है, इन्वॉल्व है। ऐसे में अगर पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ती हैं तो बाकी सभी प्रोडक्ट की भी क्या होगी, कीमतें बढ़ेंगी, और इन्हीं कीमतों के बढ़ने को तो हम क्या कहते हैं, महंगाई कहते हैं। तो यहां तक आपने चीजें समझ लिया होगा। थोड़ा सा मुद्रास्फीति को और समझते हैं ताकि टॉपिक पर आपकी जो कॉन्सेप्ट क्लियरिटी और बढ़ सके। मुद्रास्फीति की वजह से क्या होता है, जो निश्चित आय वर्ग वाला व्यक्ति होता है उस पर काफी निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। जैसे कि मान लेते हैं आपको पता है कि आपके प्रति हर महीने आपको बीस हजार रुपये आपकी इनकम होने वाली, मान लेता हूं मैं अपने ऊपर ले रहा हूं। अब मुझे पता है कि मैं पहले बीस हजार रुपये कमा रहा था, अभी भी बीस हजार रुपये, लेकिन पहले मेरा जो खर्च था वो अट्ठारह हजार का होता था, मैं दो हजार रुपये सेविंग कर लेता था, लेकिन अब मालूम चला कि मुद्रास्फीति बहुत ज्यादा बढ़ गई है तो मेरा जो खर्च है वह इक्कीस हजार हो गया, लेकिन मेरी सैलरी कितनी आएगी, बीस हजार रुपये आएगी। तो ऐसे में क्या होगा कि मेरे ऊपर या मेरे जैसे जो निश्चित आय वाले लोग हैं उनकी जो बचत है उस पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, मेरे जैसे लोग क्या करेंगे कि मांग कम करेंगे, मांग कम करेंगे तो उत्पादन कम होगा, उत्पादन कम होगा तो अर्थव्यवस्था में क्या हो जाएगा, गिरावट आएगी। तो ये तो हमने समझा कि निश्चित आय वाले वर्ग पर क्या प्रभाव पड़ता है। ठीक इसी तरह से जो आपका यह जो मुद्रा स्फीति की अवस्था में क्या होता है, मांग में कमी आती है, उत्पादन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, जो मैंने समझा। इसी तरह से अगर ऋणदाता के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, जैसे बैंकर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो आपको क्या होता है कि जो यह ऋणदाता है इनको नुकसान होता है। कैसे नुकसान होता है कि जब वह रुपए का मूल्य क्या हो जाए, कम हो जाए। मान लेते हैं कि आपने इससे सौ रुपए लिया और सौ रुपए में यह व्यक्ति इस समय कुछ खरीद सकता था, ये बैंक है मान लेते हैं, ठीक है, आप गए, आप इससे सौ रुपए लिए, आपने क्या किया, छह महीने बाद इसको वापस किया है सौ रुपए की जगह एक सौ दस रुपए, लेकिन जो अब एक सौ दस रुपए में खरीद सकता है, महंगाई इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि उसको पता चला कि अरे मेरे पास पहले वाला सौ रुपए होता, अर्थात पहले वाले का मतलब कि पहले अगर यह जो सौ रुपए मैंने किसी को दिया हो तो ज्यादा फायदा, एक सौ दस रुपए आप वापस तो कर रहे हैं, लेकिन उस एक सौ दस रुपए से वह सौ रुपए की भी बराबर की चीज नहीं खरीद पा रहा है, तो उसको तो क्या हो गया, लगे घाटा। तो जो ऋणदाता है वो ऋण देना कम कर देते हैं, ऋण कम देंगे तो आपके पास जब पूंजी कमी होती थी तो आप लोगों से कहते थे कि आप मुझे ऋण दे दीजिए, हम उत्पादन करके पैसा तो वो दे देंगे। अब ऐसे में ऋण ऋणदाता आपको क्या दे देता था, पैसा दे देता। अब वह नहीं देगा तो ऋणदाता ऋण कमी कर देता है। इसी तरह से जब पैसा ही आपके पास कम बचेगा, निवेश में कमी आएगी। ठीक इसी तरह से मुद्रास्फीति के कारण क्या होता है, वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य में वृद्धि हो गई है। इससे क्या होता है, आयात सस्ता होता है कि आपके यहाँ जो सामान था उससे सस्ते में आयात कर पा रहे, तो इससे क्या होगा, आयात आप ज्यादा करेंगे। आयात जब आप ज्यादा करेंगे तो क्या होगा, आपको भुगतान ज्यादा करना होगा, आपको विदेशी मुद्रा क्या करना होगा, ज्यादा देना होगा। तो इससे क्या होगा, आपके भुगतान संतुलन पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। स्वाभाविक है वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य बढ़ गया है तो इससे क्या होगा, निर्यात अब कम होगा, अर्थात निर्यात आपका महँगा हो गया है। कोई व्यक्ति पहले इस यूनिट को खरीदने के लिए उसको दस ही रुपए देना होता था, अब उसको अगर बीस रुपए देना पड़े तो क्या करे, डिमांड करने कर देगा, तो निर्यात कम हो जाएगा और आयात ज्यादा हो जाएगा। आयात ज्यादा होने का मतलब क्या है कि आपका जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है, या फिर जो कहें कि आपको अपनी जो जेब है ज्यादा ढीली करनी पड़ेगी, आपकी विदेशी मुद्रा क्या होगी, बाहर जाएगी। ठीक इसी तरह से जब मुद्रास्फीति बढ़ती है तो सरकार पर भी निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। सरकार को सार्वजनिक व्यय ज्यादा करने पड़ते हैं, मान लेते हैं शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, किसी चीज का वो भी तो भुगतान करेंगे, तो उनको ज्यादा भुगतान करना पड़ता है। तो उस भुगतान के लिए क्या करते हैं, सरकार नए टैक्स लगाती है, और नए टैक्स लगाती है या फिर टैक्स के रेट को क्या करती है, बढ़ा देती है, जिससे क्या होता है कि जो टैक्स पेयर हैं, अर्थात जिनके ऊपर टैक्स लगता है, उन पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। तो आप समझ रहे हैं ना, मुद्रास्फीति जो है कि हर वर्ग को प्रभावित कर रही है। हालाँकि कुछ वर्गों को फायदा भी होता है, जैसे में जो व्यक्ति उत्पादक वर्ग है, उत्पादक वर्ग का मतलब जो पूंजीपति है, वह क्या है, जिस चीज का उत्पादन कर रहा है उसी चीज का क्या हो जाए। जैसे मैं मार्कर का उत्पादन कर रहा हूं, इस मार्कर की महँगाई ज्यादा बढ़ जाए, मेरे अलावा कोई जो है उत्पादक नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, अधिक लाभ हो। ठीक इसी तरह से जो कृषक वर्ग है, अगर कृषि उत्पादों का जो है कि मूल्य बढ़ जाए लेकिन बीच में बिचौलिए ना हो, तो कृषक वर्ग को भी क्या होगा, फायदा होगा। तो इस तरह से हमने समझा कि जो मुद्रा स्फीति है, महँगाई है, हर वर्ग को लगभग लगभग प्रभावित करती है। इसलिए जरूरी होता है कि महँगाई क्या है, नियंत्रण में रहे। अगर महँगाई नियंत्रण में रहने का मतलब क्या है, अगर दो से चार प्रतिशत महँगाई है ये अच्छा माना जाता है, अगर दो से तीन है तो और अच्छा, लेकिन दो से चार भी चल जाता है। इसका मतलब क्या है कि एक बार आप प्रोडक्ट बना रहे हैं सौ रुपए का, आपको पता है एक सौ दो रुपए का बिकेगा, एक सौ तीन रुपए का बिकेगा, तो आपको लगेगा प्रॉफिट हो। और साथ ही साथ यह कोई ऐसी आकस्मिक कंडीशन नहीं है कि जो है कि क्या हो, बहुत क्रिएट हो। तो ये माना जाता है कि अगर जैसे मैं मार्कर बना रहा हूं, मुझे पता है कि अगले साल इन्फ्लेशन बढ़ेगा, इसकी जो है कि डिमांड बढ़ेगी, इसकी कीमत बढ़ जाएगी, तो मैं अगले साल अधिक उत्पादन करूंगा। लेकिन अगर सोचिए कि यह जो मार्कर है अगले साल जो है कि एक सौ दस रुपये में होने वाला हो, तो ऐसा नहीं होगा। ये क्या होगा, इसकी डिमांड कम होगी, कारण क्या, अनिश्चितता है। तो थोड़ा बहुत अगर महँगाई बनी रहती है तो उत्पादक वर्ग को और उपभोक्ता को दोनों को क्या होता है, फायदा होता है। तो ये तो समझा हमने इस चीज को। अब देखिए जो कुछ तो इसके दो टाइप्स होते हैं। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जो होता है हमारा, जो सीपीआई होता है, इसके आधार पर अगर मुद्रास्फीति को हम काउंट करते हैं तो इसको बोलते हैं हेडलाइन मुद्रास्फीति। हेडलाइन मुद्रास्फीति में क्या होता है कि सभी चीज़ों की हम महंगाई को देखते हैं और इसमें खाद्य और ईंधन की कीमतों को भी देखते हैं। अर्थात हम ये देख रहे हैं कि हमने एक बास्केट लिया, उसमें कुछ चीज़ें रखी, उनमें कितने प्रतिशत जो है कि महंगाई बढ़ रही है और इस बास्केट में क्या है, खाद्य और ईंधन की भी चीज़ें हैं, तो इसको बोलेंगे हेडलाइन मुद्रास्फीति। वहीं जो दूसरी मुद्रास्फीति होती है उसको बोला जाता है कोर इन्फ्लेशन या कोर मुद्रास्फीति, जिसमें क्या होता है, जो खाद्य पदार्थ और जो ऊर्जा के जो साधन है इनमें जो मुद्रास्फीति बढ़ी है इसको काउंट नहीं करते। दूसरे शब्दों में हमने बास्केट लिया, उसमें सब चीजें रखी, लेकिन खाद्यान्न की चीजें और ऊर्जा की चीजें नहीं रखी, क्योंकि इनकी जो कीमत है तेजी से बढ़ती और कम होती है, तो ऐसी मुद्रास्फीति को कहेंगे कोर इन्फ्लेशन। I hope आप समझ पाए होंगे कि आखिर ये जो मुद्रा स्फीति है ये क्या है और कैसे ये कार्य करती है। अब आपको पता है कि अत्यधिक मुद्रा स्फीति क्या होगी, अर्थव्यवस्था के लिए घातक मानी जाती है और इसीलिए इसको 2 से 3% रखा जाता है। और इससे क्या होता है, उत्पादक को भी उत्साह बना रहता है कि हाँ हमारे उत्पाद की कीमत बढ़ेगी और कीमत जब बढ़ने का उसके पास आश्वासन होगा तो उत्पादन वह करता रहेगा। और इसी के कारण जो आरबीआई है, आरबीआई को यह भूमिका दी गई है कि वह क्या करे, वह अर्थव्यवस्था में जो उत्पादन को सुचारू रूप से चलाने के लिए महंगाई को नियंत्रित रखने में अपनी जिम्मेदारी सुनिश्चित करें। इसी कारण आरबीआई की एक मौद्रिक नीति समिति का गठन जो कि 27 जून 2016 को किया गया, और यह क्या करती है, आर्थिक विकास के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए या फिर जीडीपी या इकोनॉमी के ग्रोथ को ध्यान में रखते हुए मुद्रा स्थिरता को बनाए रखने का कार्य करती है। इसका लक्ष्य है कि 2 से लेकर 4% तक क्या करना, जो है कि महंगाई दर को नियंत्रित करना। कई जगह आप देखे होंगे कि फोर जो है कि टू प्लस दो परसेंट से लेकर दो परसेंट आगे और पीछे का ऐसा कुछ आपने पढ़ा होगा, तो उसमें बस ये समझिए कि 2 से 4% का वाला ये जो रेंज है ये सबसे अच्छा माना जाता है और आरबीआई भी ये प्रयास करती है कि ऐसा ही हो। अब आपको पता है कि आरबीआई की जो मौद्रिक नीति समिति है इसके जो अध्यक्ष होते हैं वह आरबीआई के जो कि पदेन गवर्नर होते हैं, बाकी छह अन्य सदस्य होते हैं। और यह क्या करते हैं, समय समय पर बताते रहते हैं कि आरबीआई जो कि महंगाई उसको कैसे नियंत्रित किया जाए या फिर हमें क्या-क्या करना चाहिए। हाल ही में क्या हुआ, आरबीआई के गवर्नर ने केंद्र सरकार और राज्य सरकारों से करों में कटौती की सिफारिश की है। और ये क्यों की है, अभी क्या हुआ था, कुछ समय पहले ही मौद्रिक नीति समिति की जो है कि बैठक हुई थी और उसके बाद यह कहा गया कि जो पेट्रोल और डीजल है इन पर जो अप्रत्यक्ष कर या इनडायरेक्ट टैक्सेज लगते हैं, जिसमें आप एक्साइज ड्यूटी को रखेंगे और जो है कि वैट को रखेंगे, इनमें कटौती की जाए।
और अगर कटौती नहीं की जाएगी तो पेट्रोल और डीजल क्या है, जिन उद्योगों में भी लागू होते हैं उन सभी अर्थव्यवस्थाओं पर या उनके सभी सेक्टरों पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा और निगेटिव इंपैक्ट पड़ने की वजह से अर्थव्यवस्था में क्या होगा, कई तरह की दिक्कतें आएंगे। आपको पता है पेट्रोल और डीजल पर केंद्र सरकार एक्साइज ड्यूटी लगाती है, जबकि राज्य सरकारें क्या लगाती हैं, वैट लगाती हैं, वैल्यू एडेड टैक्स लगाती हैं। इस समय पेट्रोल और डीजल के जो बेसिक जो बेसिक मूल्य होता है वह तो कम है, लेकिन उस पर टैक्स इतना ज़्यादा लग रहा है कि पेट्रोल की कीमतें कई राज्यों में, कई जो है कि जिलों में आपको सौ के रुपए के नियर अबाउट देखने को मिलेंगे। तो यहाँ तक हमने ये समझा कि आखिर आरबीआई के गवर्नर ने क्यों ये कहा है। जो मैंने सबसे पहले आपको फ्लो चार्ट बनाया था उसको आरबीआई के गवर्नर के सिफारिश के पॉइंट ऑफ व्यू से समझिएगा। आरबीआई गवर्नर ने कहा है कि पेट्रोल डीजल मूल्य में वृद्धि से अन्य उत्पादों का मूल्य बढ़ेगा, जिससे मुद्रास्फीति की स्थिति क्या होगी, उत्पन्न होगी। हालांकि इसी समय जो मुद्रास्फीति की रेट है वह साढ़े पाँच परसेंट से लेकर छः परसेंट के नियर अबाउट है, और अगर यह इससे भी ऊपर बढ़ती है, अर्थात मुद्रास्फीति बढ़ती है, तो इससे क्या होगा, हमारी अर्थव्यवस्था पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। भारत, अब हमने यहाँ तक समझ लिया कि आखिर यह मुद्रास्फीति का पूरा झाम क्या है, आरबीआई गवर्नर ने क्यों कहा है। आपको पता है कि भारत क्या करता है, चीन और अमेरिका के बाद कच्चे तेल का सबसे बड़ा उपभोक्ता है और प्रत्येक वर्ष लगभग 211 मिलियन टन तेल का उपभोग करता है। लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इसमें से लगभग 84% से लेकर 89% तक जो कच्चा तेल है जिसका हम उपभोग करते हैं, इसको हमें आयात करना पड़ता है, अर्थात खरीदना पड़ता है। दूसरे शब्दों में कहें तो जो हमारा ये उपभोग है इसमें से लगभग 35 मिलियन टन का ही हम उत्पादन हमारे देश में होता है और बाकी का हम क्या करते हैं, आयात करते हैं। अब आयात करते हैं तो उसमें क्या होता है, हमारी विदेशी मुद्रा खर्च होती है, सरकार का खर्च बढ़ता है। तो यह तो एक वह चीज है कि सरकार ने क्या किया, इतना खर्च होता है तो सरकार चाहेगी कि क्या हो, कम से कम खर्च हो, लेकिन कम खर्च कब होगा, जब अंतर्राष्ट्रीय कच्चे तेल की कीमतें क्या हो, कम हो। दूसरा जो मैंने ये बताया कि इतना तेल उपभोग होता है, ये तेल कहाँ खर्च होता है, ये या तो कृषि कार्य में खर्च होता है या वो सेकेंडरी सेक्टर में या टर्सरी सेक्टर में। इसका मतलब क्या है कि जो तेल जितना खर्च हो रहा है, अगर इस पर का मूल्य ज्यादा है तो पूरे अर्थव्यवस्था में क्या होगा, महंगाई बढ़ेगी। अब देखिए, जैसा कि हमने कहा कि कच्चे तेल का अंतर्राष्ट्रीय जो मूल्य है वह कम हो या फिर क्या हो, हमारे पास क्या हो, उत्पादन ज़्यादा हो। उत्पादन हमारे यहाँ ज़्यादा नहीं होता, लेकिन कच्चे तेल की कीमतें क्या हैं, बढ़ती और घटती रहती। देखिए, सबसे पहले समझिए आखिर पेट्रोल या डीजल जो भी आप ले लीजिए, इनकी कीमत किन पर निर्भर करती है। इसमें पहला है बेस प्राइस, दूसरा है स्टेट टैक्स अर्थात राज्य का कर जो वैल्यू एडेड टैक्स के रूप में होता है। तीसरा है सेंट्रल टैक्स और चौथा है डीलर का कमीशन। मोटे मोटे रूप में देखा जाए तो इसी को। अब ये जो डीलर का कमीशन है इसको इस रूप में समझिए, लगभग साढ़े तीन रुपए से लेकर तीन रुपए सत्तर पैसे के नियर अबाउट प्रति लीटर डीलर का कमीशन होता है। इसमें हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं आता। अर्थात डीलर ये नहीं कहेगा कि आज हमने साढ़े तीन रुपये प्रति लीटर लिया है, कल हम दस रुपये लेंगे, इसके हाथ में यह नहीं है। हमें समझना है बेस रेट को समझना है, बेस प्राइस को समझना है, स्टेट टैक्स को समझना है और सेंट्रल टैक्स को समझना है। तो देखिए, हमने कहा बेस प्राइस का मतलब क्या है कि जो अंतर्राष्ट्रीय कच्चे तेल की कीमतें हैं, जब क्या हो वह कम होंगी तो स्वाभाविक है हम कम कीमत में वहां से कच्चा तेल लेकर आएंगे, फिर उसको रिफाइन करेंगे। कच्चे तेल की जो कीमतें हैं इनका जो मूल्य होता है यह माना जाता है प्रति बैरल में इसको काउंट किया जाता है। देखिए जैसे लिखा है कि बेस प्राइस कच्चे तेल का अंतर्राष्ट्रीय मूल्य के अनुसार समायोजित मूल्य है, अर्थात कच्चे तेल का जो प्रति बैरल जो मूल्य है, जब ये इसको डॉलर में नापा जाता है और जब डॉलर में प्रति बैरल जो है कि डॉलर का जो मूल्य कम हो, या दूसरे शब्दों में कहें कि एक बैरल की जो कीमत है अगर मान लेते हैं सौ डॉलर है तो ये क्या है, ज़्यादा है। अगर इसकी जगह पचास, एक बैरल की जो कीमत है पचास डॉलर है तो क्या है, ये सस्ता है। तो इस तरह से अगर हम देखें तो जो प्रति बैरल कीमत है जब वह क्या होती है, कम होती है, तो यह बेस प्राइस भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अगर वर्ष 2014 में हम देखें तो जो बेस प्राइस था तेल का वह, या अंतर्राष्ट्रीय कच्चे तेल की जो कीमतें थी, इसको इस रूप में समझिए, वह था एक सौ छह दशमलव आठ चार डॉलर प्रति बैरल, और एक बैरल में कितना बताया हमने, एक सौ उनसठ लीटर। तो यहां पर कितना था, एक सौ छह। लेकिन आज अगर आज के डेट में अगर आप गूगल करेंगे तो आपको पता चलेगा कि यह 61 से लेकर 65 डॉलर प्रति बैरल है। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो यहाँ पर ये जो कीमतें थीं 2014 मई में वह बहुत ज़्यादा थीं और अब क्या है, कीमतें इसकी तुलना में बहुत कम है। अर्थात यहाँ पर बहुत ज़्यादा थी, आप देख ही रहे हैं ये प्रति बैरल कितना था, एक सौ छह दशमलव आठ पाँच जो है कि डॉलर था, अब कितना है 61 से लेकर 65। ये दो मूल्य इसलिए कि एक अमेरिका डब्ल्यू टी I का है, दूसरा है लंदन क्रूड। इसमें नहीं जाएंगे, इसमें वीडियो बना चुका हूं, बस आप इसको समझिए। मैंने दोनों आंकड़े दो जगह से अंतर्राष्ट्रीय तेलों का जो आयात व्यापार होता है उसको मैंने दिखाया। तो कुल मिलाकर समझें 106 से लेकर अभी की जो कीमतें हैं काफी कम है, और अगर मैक्सिमम देखा जाए तो 65 जो डॉलर प्रति बैरल है। इस हिसाब से क्या होना चाहिए, हमारे यहाँ तेल का जो मूल्य है वह कम होना चाहिए या बहुत कम होना चाहिए, लेकिन क्या है, तेल का मूल्य बढ़ा। इस मूल्य वृद्धि का जो प्रमुख कारण है केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाने वाला एक्साइज ड्यूटी और राज्य सरकार द्वारा लगाया जाने वाला वैट है।
मई 2014 में पेट्रोल पर जो एक्साइज ड्यूटी लगती थी वह दस रुपये, दस दशमलव तीन आठ रुपये प्रति लीटर थी और डीजल पर कितना लगता था, चार दशमलव पाँच दो रुपये प्रति लीटर। लेकिन अब कितना लगता है इसको देख लीजिए। इस समय पेट्रोल पर जो एक्साइज ड्यूटी है यह लगभग तैंतीस रुपये है और डीजल पर लगभग जो है कि बत्तीस रुपये लगता है। तो आप इससे कंपेयर करिए, इसमें क्या हुआ है, जो एक्साइज ड्यूटी है यह काफ़ी बढ़ा दी गई है। देखिए इस थोड़ा सा फ्लो चार्ट कि यहां पर आपको दिखाया गया है बेस प्राइस। बेस प्राइस किसमें, 2014 में और 2021 में। आपको पता चलेगा जो बेस प्राइस 2014 में क्या था, ज्यादा था, अर्थात अंतर्राष्ट्रीय रूप से जब हम तेल लेकर आते थे जो हमारा उसका मूल मूल्य निकलता था वह क्या था, ज्यादा था। अब क्या है, कम है। लेकिन अगर आप पेट्रोल और डीजल की कीमतों को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि काफ़ी अंतर है। तो इसमें ये देखिए कि आपको पता चलेगा जो बेस प्राइस था, चाहे पेट्रोल का ले लीजिए या डीजल का ले लीजिए, 2014 में क्या था, ज़्यादा था। इस समय डीजल का और पेट्रोल दोनों का बेस प्राइस कम है। इसके पीछे कारण ये है कि देखिए केंद्र सरकार जो टैक्स लेती थी वह 2014 में प्रति लीटर कितना था, दस रुपये तीन आठ पैसे, और अब यह आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक इसी तरह डीजल पर भी आप देखिए, डीजल पर कितना लिया जाता था, लगभग साढ़े चार रुपए, और अब यह कितना हो गया है, लगभग बत्तीस रुपए। डीलर का जो कमीशन था वह इतना था और अब कितना है, लगभग यह इतना है। तो इसमें जो वृद्धि हुई है लगभग जो है कि कह सकते हैं आप पौने दो रुपए या फिर डेढ़ रुपए से थोड़ा सा ज्यादा हुई है। और इसी तरह से आप इसमें डीजल के संदर्भ में देख सकते हैं। राज्यों का जो टैक्स है इसको भी देखिए आप, हमेशा क्या होता है केंद्र सरकार पर नाराज होते हैं। राज्य सरकारों के द्वारा देखिए पहले जो लगता था वह कितना लगता था, इतना लगता था, अब कितना लग रहा है, इतना औसत है पूरे देश का, क्योंकि राज्यों में अलग-अलग वैट दर अलग-अलग रेट से लगता है। वहीं आप डीजल के संदर्भ में देखेंगे तो आपको यह इस रूप में दिखाई देगा। कुल कीमत के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो आपको डीजल कितना मिलेगा, इतना मिलेगा, पेट्रोल कितना मिलेगा, इतना मिलेगा, जो कि पहले क्या होता था, कम होता था। इससे आप समझ पाए होंगे कि जो टैक्स है वह काफी ज्यादा बढ़ गया है। अब देखिए क्रूड ऑयल की कीमत आपको डॉलर में दिखाई गई है, पेट्रोल की कीमत रुपए में दिखाई गई है, डीजल की कीमत रुपए में दिखाई गई है। समय दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं। अर्थात जब कह, कहा जाता है कि जो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में, जैसे हमारे यहाँ क्या है, पेट्रोल और डीजल को क्या होता है, यह कह दिया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय रूप में अगर बढ़, मूल्य बढ़ता है तो बढ़ेगा और कम होता है तो कम होगा, लेकिन यहाँ पर आपको ये चीजें देखने को नहीं मिलेंगे। देखिए सबसे मैक्सिमम कहाँ पर आपको दिखाई देगा, जो क्रूड ऑयल की कीमत है एक सौ छह रुपये, और इसमें आप अगर देखेंगे तो आपको पेट्रोल की कीमत इतनी दिखाई देगी, डीजल की कीमत इतनी दिखाई देगी। फरवरी 2021 में जबकि कीमत इतनी है, आप पेट्रोल की कीमत अगर देखें और एवरेज देखें तो आपको इतनी यह पेट्रोल और डीजल की कीमत दिखाई देगी। बाकी सभी आंकड़े हैं, आप अपने हिसाब से इसको यूज कर लीजिएगा। तो इससे हमें पता चला कि केंद्र सरकार के अलावा जो राज्य सरकारों के द्वारा वैट लगाया जाता है, इसके वजह से क्या हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा जो है कि बोझ पड़ रहा है पेट्रोल और डीजल के मूल्यों पर, और दूसरे शब्दों में कहें हमारे और आपके ऊपर। अब ये जो वैट है चूंकि राज्यों के द्वारा लगाया जाता है, हर राज्य में अलग-अलग है। जैसे राजस्थान में देखें 38% दिखाई देगा, आ, किस पर आपको पेट्रोल पर, वहीं डीजल पर आपको 28% दिखाई देगा। मणिपुर, कर्नाटक, तेलंगाना, मध्य प्रदेश में आपको यह जो वैट का रेट होगा 33 से लेकर 35% तक दिखाई देगा। स्वाभाविक है अगर राज्य क्या करें, अपने वैट के अपने हिस्से में कटौती कर दें तो क्या होगा, तेल की, की कीमत या पेट्रोल की कीमत जो भी है वो कम हो जाएगी। लेकिन राज्य सरकार अगर ऐसा करेंगे तो उनको होने वाली आय पर क्या करेगा, निगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। आपको पता है कि इस समय क्या हो रहा है कि कोरोना की वजह से सरकार की इनकम में क्या हुई है, कमी आई है, और दूसरी तरफ खर्च बढ़े हैं। तो सरकारों ने क्या किया है कि आपसे पेट्रोल और डीजल के माध्यम से क्या किया है, वसूल कर लिया है, उस रूप में समझ सकते हैं। अब देखिए एक्साइज ड्यूटी से केंद्र सरकार की कमाई में क्या हुआ, 68% की वृद्धि हुई है, आप इसको देख सकते हैं। यहां पर यह आपको आंकड़ा अगर कम लगे कि 2020-21 में, तो ये आंकड़े केवल पहली छमाही के हैं। आप देख सकते हैं कि पहले केंद्र सरकार को एक्साइज ड्यूटी के माध्यम से जो इतना प्राप्त होता था, यहां पर देखिए, और जब ये पूरा आंकड़ा जुड़ जाएगा तो ये भी क्या होगा, दो जो है कि इसको इसको भी क्रॉस यह कर जाएगा। इसी तरह से अगर आप पेट्रोल और डीजल पर वैट या जो सेल्स टैक्स लगता है राज्यों के द्वारा उसको देखेंगे तो आपको ये देखिए ये आंकड़ा आपको देखने को मिलेगा। इसमें भी छह माह के आंकड़े हैं और जब जो चीजें जुड़ेंगी तो और इसमें क्या होगा, वृद्धि देखने को मिलेगा। इस तरह से हमें पता चला कि हमारे यहाँ जो पेट्रोल और डीजल की कीमतें हैं वह तेजी से बढ़ी हैं, और इसमें क्या है कि जो टैक्स की भूमिका है वो ज़्यादा है। इस टैक्स की वजह से जो पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ रही हैं वह अर्थव्यवस्था में जितने भी उत्पादन की जगहों पर इनका प्रयोग होता है उन पर क्या करेंगे, निगेटिव इंपैक्ट डालेंगे। निगेटिव इंपैक्ट से क्या होगा, महंगाई बढ़ेगी। महंगाई जब बढ़ने लगती है तो आपको अगर देश कुछ याद हो तो आप उनकी कल्पना कर सकती है, कर सकते हैं कि उससे क्या होगा, कई तरह की अर्थव्यवस्था पर निगेटिव चीज़ें इंपैक्ट आएंगे और इससे क्या होगा, काफ़ी खराब कंडीशन क्रिएट हो सकती है। इसी चीज़ से बचने के लिए आरबीआई ने क्या किया है, ये सिफारिश की है। बाकी यहाँ पर आप पड़ोसी देशों में जो पेट्रोल और डीजल की कीमतें आप इनको देख सकते हैं। आपने न्यूज़ देखा होगा तो आपको पता चला होगा कि जो जो नेपाल के पास के जो बाउंड्री वाले क्षेत्र हैं, तो इंडिया के लोग नेपाल में जो है कि क्या कर रहे हैं, पेट्रोल और डीजल लेने जा रहे हैं और कई तरह की ब्लैक मार्केटिंग वहाँ पे हो रही है। कीमतों का आप जो है कि तुलनात्मक अध्ययन कर सकते हैं। हमें यहाँ यह समझना था कि आखिर जो आरबीआई ने जो सिफारिश की है वो क्यों की है और पेट्रोल और डीजल की कीमतें क्या हैं, और इसमें सरकार के पास क्या विकल्प है कि सरकार चूंकि अब अर्थव्यवस्था से जीएसटी से लेकर हर जगह से उनके पास टैक्सेस आने लगे हैं, तो अगर वह थोड़ी बहुत कटौती कर देंगी तो इससे क्या होगा, हमारी और आपकी बचत भी बढ़ेगी, हम और आप क्या करेंगे, उत्पादन कार्य में अपना पैसा लगा सकेंगे और साथ ही साथ पूरे देश के स्तर पर क्या होगा, बचत बढ़ेगी और वह बचत निवेश में कन्वर्ट होगा, उत्पादन में क्या होगा, कन्वर्ट में होगा और इससे अर्थव्यवस्था को गति मिलेगी। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.